तो शुरुआत करते हैं दोस्तों इस आर्टिकल की जो कि भारत की Foreign policy को बताता है। Strategic autonomy of foreign policy of India की यहाँ पर हम चर्चा करने वाले हैं। 250 शब्दों में जो हमको आंसर राइटिंग करना है उसकी लाइनें कुछ इस प्रकार से होने वाली हैं कि भाई जो India के पार्टनर्स हैं, ठीक है, India के जो साझेदार हैं, जैसे कि हम वेस्ट एशिया की, वेस्ट की बात करें, यूरोपियन कंट्रीज़ की बात करें, कि नई Delhi आखिर चाहता क्या है। नई Delhi चाहता है इंटरनेशनल जो सिस्टम है, international system to be more representative in line with geopolitical realities. अभी हाल फिलहाल में जो भी geopolitics चल रही है उसमें India चाहता है कि भाई जो इंटरनेशनल सिस्टम है और भी ज़्यादा ये रिप्रेजेंटेटिव रहे। रिप्रेजेंटेटिव रहे इसका मतलब ये हो गया है कि पूरी दुनिया में कोई एक देश अपना दबदबा बना करके ना चले, ठीक है। यदि कोई देश अकेला दबदबा बनाता है तो पूरी दुनिया के देशों को दबाना चालू कर देता है। कहीं किसी के ऊपर सैंक्शन लगाएगा, कहीं बोलेगा ऐसा मत करो, किसी को बोलेगा वैसा मत करो, आप हमारे दुश्मनों के साथ में ट्रेड मत करो, इस प्रकार से फिर वो दबदबा बनाना चालू कर देता है। इसलिए भारत चाहता है कि भाई जो वर्ल्ड का geopolitics जो चल रहा है वर्तमान हिसाब से, उसमें परिवर्तन आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो पश्चिम में भारत के साझेदारों को ये समझना होगा कि नई Delhi चाहता है कि अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली भू राजनैतिक वास्तविकताओं के अनुरूप अधिक प्रतिनिधित्वपूर्ण हो। इसमें हमको 250 शब्दों में आंसर राइटिंग करना है। अभी हाल फिलहाल में देखा जाए तो प्रधानमंत्री Narendra Modi के द्वारा Russia की यात्रा करी गई थी, ठीक है। अब ये जो Russia की यात्रा करी गई है ना, एक ऐसे समय में करी गई है जबकि यूक्रेन के साथ में युद्ध चल रहा है Russia का, और अमेरिका इससे बिल्कुल भी खुश नहीं है। प्रधानमंत्री Narendra Modi जो वहाँ पर विजिट करने गए हैं, उन्होंने प्रयास भी किया था कि कैसे न कैसे करके इस विजिट को रोका जाए। इससे ये पता चलता है कि भारत अपनी जो Foreign policy है उसमें काफ़ी स्वतंत्र है। Foreign policy में हमारी straightgic autonomy है। तो 11 जुलाई 2024 को रूस द्वारा 24 फरवरी 2022 को यूक्रेन पर आक्रमण करने के बाद प्रधानमंत्री Narendra Modi की Moscow की ये पहली यात्रा समाप्त हो चुकी है। वेस्टर्न कंट्रीज, अमेरिकन कंट्रीज आप देखेंगे यूक्रेन का फुल सपोर्ट कर रहे हैं, Russia के ऊपर ज़बरदस्त सैंक्शन लगा रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी हमको पता है हम Russia हमारा कितना पुराना पार्टनर है, इसलिए भारत हमेशा से उसके साथ में हाथ मिला करके चल रहा है। ये भी ध्यान देता है कि अमेरिका जैसे जो कंट्रीज़ हैं उनसे भी अपना दूसरा हाथ पकड़े हुए रहना चाहिए। अभी हाल फिलहाल में जैसे कि Eric Garcetti की बात करें, जो कि संयुक्त राज्य अमेरिका के राजदूत हैं, इनकी तरफ से भी कुछ कुछ इसी प्रकार की बातें कही गई थी। क्या बातें कही गई थी आप देख सकते हैं। इन्होंने बोला था कि देखिए, अभी जो हाल फिलहाल में संघर्ष चल रहा है, ऐसे टाइम में straightgic autonomy जैसे कोई चीज़ ही नहीं होती है। संकट के समय में हमें एक दूसरे को जानने की ज़रूरत होती है। Eric Garcetti ने ऐसा बोला था। Joe Biden administration ने भी चिंता जाहिर करी थी इस विजिट को लेकर के, ठीक है। तो हमने उन चिंताओं को निजी तौर पर सीधे भारत सरकार के समक्ष व्यक्त किया है और ऐसा करना हम कंटिन्यू भी रखेंगे। उनका कहना है कि देखिए, आप यदि लॉन्ग टाइम के लिए एकदम परमानेंट विश्वसनीय साझेदार के रूप में Russia की तरफ दांव लगा रहे हो ना, तो ये अच्छी बात नहीं है। रूस किसी भी दिन भारत की बजाय चीन का पक्ष लेगा, ऐसा अमेरिका का कहना है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि China और Russia की जो रिलेशनशिप है ना, China और Russia के बीच जो रिलेशन है वो और भी ज़्यादा क्लोज होते जा रहे हैं, इसलिए अमेरिका की तरफ से ऐसा बोला गया था। तो अब दुनिया तो ये चाह रही थी, वेस्टर्न कंट्रीज ये चाह रहे थे कि भारत अपनी जो यात्रा है ना, कि भाई उसको postpone कर दे Moscow visit को। यहाँ पर भी कुछ ऐसी प्रकार की रिपोर्ट आई थी U S media से, जैसे कि जो U S ऑफिशियल्स हैं उन्होंने New Delhi को कहा था कि आप मिस्टर Modi की जो Moscow visit है उसको क्या कर दीजिए, postpone कर दीजिए, क्योंकि जो नाटो का समिट है 9 जुलाई से कहना चाहिए चालू होने वाला है, लेकिन India ने डिसाइड किया था कि हम आगे बढ़ेंगे, which disturb the Biden administration. और इस चीज़ ने बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन, बाइडन प्रशासन को क्या कर दिया था, डिस्टर्ब कर दिया था। तो यहाँ से एक चीज़ हमें पता चलता है कि भाई भारत जो है straightgic autonomy को कहीं ज़्यादा महत्व देता है। आगे चर्चा करी जाती है कि भाई ये जो स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप है India एंड यूएस के बीच में किस प्रकार से रही है। नॉर्मली हम देखते हैं कि स्टीडी एंड कुछ कुछ स्ट्रेस पॉइंट ऐसे हैं हाल फिलहाल में रिलेशनशिप में हमको दिखाई दिए हैं। Of these the most consequential was India's refusal to western line vis a vis Russia on the Ukraine war. पहली बार थोड़ा सा विरोधाभास यहाँ पर हुआ कि सब लोग Russia की आलोचना कर रहे थे, India ने आलोचना करने से मना कर दिया और वहाँ पर उपस्थित ही नहीं हुआ था यूनाइटेड नेशंस में। India ने मेंटेन करके रखा था अपनी strategic पार्टनरशिप Moscow के साथ में। वहीं यूएस और इसके जो एलाइज हैं उन्होंने इम्पोज किया था इकोनॉमिक सैंक्शन Russia के ऊपर एंड सप्लाई किया था इन लोगों ने वीपन्स, जिसकी कीमत बिलियंस ऑफ डॉलर होगी, ताकि Russia को कमज़ोर किया जा सके। ठीक है, इतने समय तक यदि यूक्रेन जैसी कंट्रीज लड़ाई लड़ पा रही है तो इसके पीछे रीज़न क्या है? ये लोग कंधे में हथियार रखे खुद गोली चला रहे हैं, आप ये बोल सकते हैं। आगे बोला जाता है कि India ने Moscow के साथ में बेहतरीन पार्टनरशिप जारी रखी है, जैसे कि किस किस प्रकार की पार्टनरशिप रही है ये पॉइंट यहाँ पर आप देख सकते हैं। जैसे कि एनर्जी का कोऑपरेशन मेंटेन करके रखे हैं, मतलब ये है कि Russia के ऊपर तो आपने सैंक्शन लगा दिए हैं तो बेचारा वो तेल कहाँ बेचेगा? India ने बोला नहीं हम खरीदेंगे, आप हमको थोड़ा सा सस्ते रेट में दीजिए। दूसरे नंबर की बात यह है, इंटरनेशनल फोरा की तरफ से दबाव डाला गया कि आप Moscow की आलोचना करिए, इससे हमने इसको हमने मना कर दिया। It called for war to an end. Bharat ने क्या बोला, युद्ध ही खत्म करो ना, आप क्यों बढ़ावा दे रहे हैं युद्ध को, युद्ध रोकिए आप। साथ ही साथ भारत हमेशा से ही जो टेरिटोरियल सोवरनिटी एंड इंटीग्रिटी है ऑल कंट्रीज़ की, उसको हमेशा सम्मान देता। भारत का कहना है कि भाई आपकी ज़मीन है, आपका उस पर पूरा पूरा अधिकार है, कोई देश ये नहीं कह सकता कि एक इंच भी ज़मीन उसकी है या फिर डरा धमका के कोई ज़मीन ले लेगा। तो भारत हमेशा से ही जो टेरिटोरियल इंटीग्रिटी है, है ना, इस सबको हमेशा से ही सपोर्ट करते रहा है। अब वेस्टर्न कंट्रीज India के बारे में क्या सोचते हैं? India के बारे देखिए, India हमेशा से जो है न्यूट्रल पोजीशन में रहा है, लेकिन जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, इसको एज ए इकोनॉमिक सपोर्ट के तौर पर देखते हैं रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन के वार के लिए। उनका कहना है कि हम सैंक्शन लगा रहे हैं और आप Russia की इकोनॉमी को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। इसी के चलते चलते जो India यूएस पार्टनरशिप है ना, वो प्रभावित हुई है। एंड पिछले दो से ढाई साल के बीच में यदि हम देखें तो ये जो रिलेशनशिप है, पार्टनरशिप है, और भी ज़्यादा कहना चाहिए इसमें हमें गैप देखने को मिला है। अम्बेसडर गार्टीस का कमेंट यदि हम देखें, गारसेटीस का कमेंट देखें, that strategic autonomy is meaningless during the time of crisis goes against the very premises of strategic autonomy. तो जो बात अमेरिका की तरफ से बोली गई है ना, वो तो यहाँ पर हमको विरुद्ध में दिखाई देती है, straightgic autonomy के बिल्कुल विरुद्ध में दिखाई देती है। वहीं यदि हम स्ट्रेटजिक स्वायत्तता की बात करें तो देखिए, straightgic autonomy का मतलब ये है देश निर्णय लेने में सक्षम है, ऐसा निर्णय जो कि उसके राष्ट्रीय हितों की सर्वोत्तम पूर्ति कर सके, भले ही अन्य पक्षों की ओर से उन पर कितना भी दबाव क्यों ना हो, कोई कितना भी दबाव डाले, हमारे देश के लिए जो ठीक है हम वही करेंगे। इसको हम बोलते हैं straightgic autonomy. इसमें दो प्रकार के एलिमेंट रहते हैं इस कॉन्सेप्ट में। पहले नंबर की बात तो ये है कि कोई भी देश कैपेबल रहना चाहिए डिसीजन टेकिंग के लिए दैट सर्व इट्स इंटरेस्ट। पहली बात तो ये है हमारे देश के लिए कौन-कौन सी चीज़ें अच्छी हैं, इस चीज़ के लिए मैं डिसीजन ले सकूँ, पहली बात तो ये होती है। सेकंड नंबर की बात ये है, देश के पास में ये इच्छा भी होना चाहिए, उसके पास में रिसोर्सेज भी होना चाहिए to take those decision even in the face of high pressure. मेरे पास में रुपए पैसा है, मेरे पास में संसाधन है, कोई मेरे ऊपर कितने भी दबाव डालेगा मैं बिल्कुल भी उसकी बात नहीं मानने वाला हूँ। तो दो चीज़, क्या चीज़, इच्छा और रिसोर्सेज होना ज़रूरी है। तो इसका मतलब ये हो गया है कि if India is not able to take autonomous foreign policy decision during the time of conflict and crisis moment, as Mr. Garcetti said, it is not exercising its strategic autonomy. अब India यदि ऑटोनोमस foreign policy decision नहीं ले पा रहा है कॉन्फ्लिक्ट के समय में, क्राइसिस के मोमेंट में, क्योंकि गारसेटी ने कहा था कि ये अपनी straightgic autonomy का प्रयोग ही नहीं कर रहा है। तो जो जितनी भी गवर्नमेंट रही है ना, जब से भारत आज़ाद हुआ है, उन्होंने फॉलो किया है straightgic autonomy का इन वन फॉर्म और अदर। अलग-अलग तरीका हो सकता है, लेकिन सभी ने straightgic autonomy के ऊपर फोकस किया है। जैसे कि नॉन अलाइनमेंट के बारे में आपने सुना होगा, मल्टी अलाइनमेंट के बारे में सुना होगा, मल्टी डायरेक्शनल foreign policy या फिर straightgic autonomy. ठीक है, नाम अलग-अलग है लेकिन है चीज़ एक ही। शुरुआती तौर पर भारत की जो पॉलिसी रही थी, ठीक है, वो किस प्रकार से रही थी आप समझने की कोशिश करिए। बहुत ज़्यादा हम एकदम आइडियल बातें करते थे जिनको हम कहना चाहिए फुलफिल भी नहीं कर पाएंगे। तो इस प्रकार से यदि हम कन्वेंशनल अंडरस्टैंडिंग देखते हैं India की foreign policy में, हम यदि शुरू की बात करें तो वो बहुत ज़्यादा आइडियलिस्टिक थी, इसलिए जो है इनिशियल ईयर्स में, ठीक है, जो पावर पॉलिटिक्स है हम इसको करंट पॉलिटिक्स को भी नहीं समझ पाते थे। लेकिन जो नॉन अलाइनमेंट है एंड एशियल सोलिडारिटी की बात करें, इसकी कल्पना करी गई थी Prime Minister जवाहरलाल नेहरू के द्वारा एंड ठीक है अदर्स के द्वारा। यही सब ने हेल्प किया था एक न्यूली डिकोलोनाइज्ड रिपब्लिक को that was born into a bipolar order, जो कि बाइपोलर ऑर्डर में जिस देश का जन्म हुआ। शुरू शुरू में देखा जाए तो India ने किस चीज़ के ऊपर वो फोकस किया था, कुल मिलाकर के कहना चाहिए दूरी बना करके रखा, बराबर दूरी बना करके रखा, अमेरिका से भी साथ ही साथ Russia से भी। पूंजीवादी और साम्यवादी दोनों को कुल मिलाकर के देखा जाए भारत ने सपोर्ट किया था।
लेकिन after the US form a new treaty alliance in Asia, Asia में अमेरिका ने नला नया नया अलायंस बनाना चालू कर दिया, नया नया संधि गठबंधन बनाना। जैसे कि आप बात कर लें, पाकिस्तान एक मेंबर बना था किसका, South East Asia Treaty Organisation का, जिसको सीटो बोलते हैं, and Central Treaty Organisation CENTO. And China और भी ज़्यादा क्लोज आ गया था अमेरिका के। कब? जब सोवियत यूनियन टूट गया था। तो सबको लगा कि अब दुनिया में तो एक ही पावर बची है, कौन बचा है? अमेरिका, तो उसी की तरफ जाते हैं। लेकिन अमे Russia का साथ हमेशा दिया और Russia ने हमारा साथ हमेशा ही दिया, ठीक है। इसीलिए आप देखेंगे without forfeiting its strategic autonomy हमने Moscow को सपोर्ट किया था। And when Soviet Union and the communist bloc collapsed by उन्नीस सौ इक्यानवे, सोवियत यूनियन जब ढहा था ना उन्नीस सौ इक्यानवे में, इसके बाद India ने थोड़ा सा परिवर्तन किया था। अब हम ग्लोबल इकोनॉमी की तरफ जा रहे हैं एंड स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप बनाने लगे थे वेस्टर्न कंट्रीज़ के साथ में भी। अब ग्रेट पावर राइवलरी का आज के समय में टाइम पीरियड चल रहा है। वहीं यदि हम बात करें India के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो ग्लोबल ऑर्डर है फिर से चेंज हो रहा है। जैसे कि यूएस अभी भी वर्ल्ड का मोस्ट पावरफुल कंट्री है, China ऑलरेडी से वर्ल्ड का सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन गया है and is rising as a strong competitor to America's global primacy. आज के समय में बहुत तगड़ा कंपटीशन दिया जा रहा है किसके द्वारा? China के द्वारा। इतना बड़ा कहना चाहिए कॉम्पिटिटर बन गया है आज के समय में China कि अमेरिका को आने वाले समय में China पछाड़ देगा। Russia भी अपने आप में कहना चाहिए जो ग्लोबल वेस्टर्न सिक्योरिटी आर्किटेक्चर है यूरोप में, उसको चेंज करने का काम कर रहा है। क्योंकि अभी Russia ने जब उसके ऊपर युद्ध किया ना, तो इधर इनकी जेब खाली होना चालू हो गई है। वहीं यदि हम वेस्ट एशिया की बात करें तो जो इजराइल का युद्ध चल रहा है, एक अमेरिकन एलाई की बात करें एंड ईरान, एक close Russian strategic partner is heating up. तो Russia और ईरान के बीच में पार्टनरशिप तेज़ी के साथ में पनप रही है, ऐसा यहाँ पर बताया जाता है। आगे यदि हम बात करें इस प्रकार से यदि दुनिया चेंज हो रही है, वर्ल्ड ऑर्डर चेंज हो रहा है, तो ऐसे समय में भारत क्या कर रहा है? तो भारत हमेशा से ही फोकस किया है कि भाई बैलेंस स्थापित करें हम ग्रेट पावर्स के बीच में, ठीक है। हम किसी भी अलायंस सिस्टम को ज्वाइन नहीं करना चाहते हैं and for this maintaining its strategic autonomy और एसेंशियल। इसी मामले में तो हमारी जो strategic autonomy है ना, हम किसी के दबाव में आकर काम नहीं करेंगे, ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। Russia के साथ में रिलेशनशिप हमारे कैसे रहे, जैसे कि एनर्जी के साथ में हमारे जो टाइस रही हैं Russia के साथ में, लार्जली अपॉर्चुनिस्टिक है एंड चीप प्राइस, सस्ते रेट में हमें क्रूड ऑयल मिल जा रहा है Russia से, और Russia को भी बेचना ही है क्योंकि सैंक्शन लगा दिया है अमेरिका ने। जैसे कि India के क्रूड इंपोर्ट की बात करें Russia से तो ये तेज़ी के साथ में बढ़ रहा है। दो दशमलव चार बिलियन डॉलर हुआ करता था इक्कीस बाईस में, ये बढ़ कर के कितना हो गया, छियालीस दशमलव पाँच बिलियन डॉलर हो गया है दो हज़ार तेईस चौबीस में। कितनी बड़ा उछाल देखने को मिला है आप सोचिए, दो ढाई से सीधे पचास हो गया है। डिफेंस इंपोर्ट की भी यदि हम बात करें तो India का लगभग फिफ्टी परसेंट जो डिफेंस इंपोर्ट है कहाँ से आ रहा है, Russia से ही आ रहा है फोर्टी परसेंट। एंड छियासी percent of the Indian military equipment is of Russian origin. हमारा छियासी परसेंट ज़्यादातर जो हथियार है कहाँ पर बना है, Russia में ही बना है। लेकिन दिक्कत वाली बात ये हो गई है कि Russia और China के बीच जो रिलेशनशिप है ना वो तगड़ी होते जा रही है, और ये चीज़ भारत के लिए एक चिंता का विषय है। लेकिन साथ ही साथ ये एक अपॉर्चुनिटी है कि हम जो है रिकास्ट करें India रशियन पार्टनरशिप को, ताकि और भी ज़्यादा इक्वल बायलैटरल पार्टनरशिप हमारी बढ़ती जाए। ठीक है, यदि हम कोल्ड वार के टाइम पीरियड की बात करें, it was heavily lopsided where both side would be mindful of each other sensitive. India कभी भी ये नहीं चाहता है कि जो Russia है वेस्ट से एकदम कट ही जाए। हम ये भी नहीं चाहते हैं तो कि भाई कंट्री एकदम ही चाइनीज़ का प्रभाव हो जाए Russia के ऊपर, इसीलिए तो यहाँ पर हमको बैलेंस स्थापित करने की ज़रूरत है। अब यदि भारत किसी अलायंस में शामिल भी होता है ना, तो उस अलायंस में यदि आप कुछ छेड़छाड़ करेंगे भी ना तो चुपचाप रहेगा भारत, वो ज़्यादा कुछ बोलने वाला नहीं। जैसे कि हाल फिलहाल में जर्मनी ने किया था नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन के मामले में। तो अब हम बात करते हैं कि भाई वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं एंड जो यूएस है उसको ये चीज़ समझने की ज़रूरत है कि India की जो Foreign policy है भाई वो ये तो नहीं है कि हम किसी को दबा रहे हैं। आपको ये समझना है कि भारत हमेशा से ही मल्टीपोलर ग्लोबल ऑर्डर को चाहता है, and that is because it want to international system to be more representative. International जो सिस्टम चल रहा है वो और भी ज़्यादा से ज़्यादा रिप्रेजेंटेटिव रहे। एंड जो वर्ल्ड है ऑलरेडी से मल्टीपोलर है, आप चाहे वो इकोनॉमिकली बोलें चाहे वो किसी भी रूप में, लेकिन similar transition has not been taken place in its power dynamic. India want to improve the system where it voice. तो भारत हमेशा से ही इस मामले में कहना चाहिए सपोर्ट करते रहा है और ना ही ये अमेरिका के साथ में इसकी कोई दुश्मनी है।